आज सुबह सुबह कहाँ जा रही हो?
आज तो भगवान ही जाने कौन सी दुनिया में रहते हो। जब से नौकरी से रिटायर हुए हो ना, कुछ भी खबर नहीं रहती। अरे आज से नवरात्रि शुरू हो रही है, मंदिर जा रही हूँ पूजा पाठ के लिए, उपवास भी तो है मेरा। और सुनो, बहू को बोल देना मेरे लिए साबूदाने की खिचड़ी बना ले और थोड़े से मखाने फ्राई कर ले और कुछ फल फूल थोड़े रख देगी खाने के लिए।
क्या? तू खाने के लिए उपवास करती है क्या?
आपको तो हर बात में नुस्खे निकालने की आदत है। अरे मैं कितना भी खाऊं आपका पेट क्यों दुखता है? खुद का पेट तो बड़ा कर लिया है खा खा के, मेरे पीछे क्यों पड़े रहते हो? खुद भी खा लो, मैंने मना किया है क्या?
अरे गुस्सा मत कर भगवान, मैंने तो मज़ाक में बोल दिया था। तू जा। और सुन, मैंने बहू को बोला है कि आज वो अपने मायके चली जाए। उसके पापा की तबीयत ठीक नहीं है, खाना वाना बना के वो चली जाएगी और शाम तक आ जाएगी।
क्या आप होते कौन हो मुझसे बिना पूछे भेजने वाले? आपका दिमाग खराब हो गया है क्या? जब देखो बहू को मायके भेज दो, मायके भेज दो। अरे खजाना लेने जाती है क्या?
तूने पूरी बात नहीं सुनी क्या? बोला ना कि उसके पापा की तबीयत खराब है।
उसके बाप का तो रोज का ही नाटक है। अरे तबीयत खराब है तो डॉक्टर को बुलाए, हॉस्पिटल जाए। ये क्या, जब देखो उठा के बस आपको फ़ोन कर देगा या तो दामाद को अपने फ़ोन कर देगा। बेटी को भेज दो, जैसे बेटी ना हो गई कहीं की डॉक्टर हो गई एमबीबीएस, और जाके अपने बाप को ठीक कर देगी। आज बोल दिया तो बोल दिया, आइंदा अगर मुझसे बिना पूछे भेजा ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, याद रखना।
तुमसे बुरा तो वैसे भी कोई नहीं है।
क्या क्या बोला आपने? फिर से बोलना।
अरे कुछ नहीं बोला महारानी, जाओ तुम मंदिर जा रही थी ना, जाओ, लेट नहीं हो रही हो। तुम्हारा सारा खाना टन भर का तैयार रहेगा जब तुम आओगी।
इस आदमी से तो बात करना ही बेकार है, सारे मूड का सत्यानाश कर दिया। जवानी में कदर की न बुढ़ापा में।
लीजिए पापा जी आपकी चाय।
हाँ बहू, और सुनो बेटा, तुम्हारी सास मंदिर गई है, वैसे भी बहुत भड़की हुई है, उससे बिना पूछे मैंने तुम्हें मायके जाने के लिए बोल दिया है। बोल के गई है उसके लिए साबूदाने की खिचड़ी, फल और कुछ मखाने तल देना। तो बेटा सारी तैयारी कर देना। वैसे तो वो खुश तो किसी जन्म में नहीं होगी, कितना भी कर लो, बट फिर भी कर देना अपनी तरफ़ से।
जी पापा जी। पापा जी ये मुझे छोड़ने तो जाएँगे ना मेरे मायके?
नहीं बेटा, बुरा मत मानना, लेकिन आज राहुल को नहीं भेज पाऊँगा। पहले ही तुम्हारी सास बहुत भड़की हुई है और अगर उसके बेटे को भी उससे बिना पूछे भेज दिया ना तो तहलका मचा देगी घर में। मैंने ऑटो वाले से बात कर ली है बेटा, मैं ऑटो बुक कर दूँगा, वो सीधे तुम्हारे घर पे छोड़ देगा, ठीक है?
जी पापा जी।
ये राहुल की माँ भी भगवान जाने कब सुधरेगी। अरे बहू को कब इंसान समझेगी, कब जानेंगे कि वो भी किसी की बेटी है, उसका भी अपना मायका है, उसके माँ बाप है।
अच्छा होता है इसको एक बेटी हो जाती, तब शायद बेटी के माँ बाप का दर्द समझ पाती है।
हाय राम, प्रियंका, ओ प्रियंका,
बहू नहीं है घर में, क्यों चिल्ला रही हो?
क्यों, कहाँ चली गई?
बताया तो था तुझे, मायके जाना है, उसे चली गई।
क्या? अरे आपने तो बोला था कि दोपहर तक जाएगी, अभी तो ग्यारह ही बज रही है, अभी से कैसे चली गई?
अरे तुझे अपने काम से मतलब है ना, घर का सारा काम करके गई है और तेरे ठूसने के लिए भी जो जो बोला था सब बना के गई है। एक दो चीजें तो एक्स्ट्रा ही बना के गई है बेचारी।
हैं बेचारी, बस आपको तो वही बेचारी लगती है, इस घर की डायन तो बस मैं ही लगती हूँ आपको।
चाय बनी रखी है, जाके गर्म करके पी ले। अभी बहू गई है वैसे, दस मिनट हुए होंगे मुश्किल से।
हम्म, आपको क्या, मैं पीऊँ नहीं पीऊँ, क्या करूँ क्या नहीं करूँ, आप तो वैसे भी अपनी मनमानी ही करते हो।
अच्छा मम्मी, मैं निकलता हूँ ऑफिस के लिए।
अच्छा बेटा, पर तेरा टिफिन कहाँ है?
नहीं माँ, आज मैंने प्रियंका को बोल दिया था मेरा लंच मत बनाना, मैं बाहर ही खा लूंगा। आज उसे अपने मायके जाना था ना, जाने की भी तैयारी करनी थी और घर के सारे काम भी निपटाने थे।
आ, क्या करूँ मैं इस घर का, ये दोनों के दोनों पागल हो गए हो, न ससुर को दिखता है न पति को दिखता है, बस मैं अकेली चिल्लाती रहूं। तो जोरू का गुलाम तो इतना बोल नहीं सकता था कि मेरा टिफिन बना के चली जाना मायके। उसे जाने में देर हो जाती तो उसका बाप मर नहीं जाता।
बस बहुत हो गया, कुछ ज्यादा ही नहीं बोल रही हो तुम। तुम्हें पता भी है क्या बोल रही हो? तुम्हारे बेटे को कोई ऐसा बोले तो तुम्हें कैसा लगेगा? हाँ माँ, ये सही नहीं है। अरे जितना प्यार मैं आप लोगों से करता हूँ उतना ही प्यार प्रियंका भी अपने मम्मी पापा से करती है।
तू तो रहने ही दे बेटा, तू जा अपना काम कर, तुझसे तो उम्मीद ही रखना बेकार है।
पर मम्मी। अरे बेटा तू भी कहाँ इसके मुंह लग रहा है, तुझे पता है ना तेरी माँ कैसी है। जा तू ऑफिस जा, नहीं तेरा भी सारा दिन खराब करेगी। मेरा तो दिन भर खाती है माथा चिक चिक करके। ठीक है पापा, मैं चलता हूँ ऑफिस।
आपकी वजह से ना मेरा बेटा भी मुझसे दूर होता जा रहा है।
मेरी वजह से नहीं, सिर्फ तेरी वजह से, तेरी हरकतों की वजह से। अरे तू बहू को इंसान कब समझेगी? वो मशीन है क्या, उसको खरीद कर लाई है? उसकी कोई भावनाएं नहीं है, उसकी कोई इच्छाएं नहीं है, उसका कोई कुछ है नहीं। अरे उसके अपने माँ बाप हैं और यही एक ही शहर में रहते हुए तो उसको भेजने के लिए इतने नाटक करती है। घर का सारा काम करके गई है, आके वापस करेगी, लेकिन फिर भी तुझे चिक चिक करनी ही है। तुझे तो बस मौका चाहिए बहू को सुनाने का। देख राहुल की मम्मी, तुझे मैं समझा रही हूँ, कहीं ऐसा ना हो कि तेरी ये जो हरकतें हैं इसकी वजह से तू बहू के साथ साथ अपने बेटे को भी खो दे। वैसे भी बहू की नज़रों में तो इज्जत तूने कभी कमाई नहीं। वो तो शुक्र है कि मेरी बहू इतनी संस्कारी है, वरना तेरे जैसे को ना तो एक दिन में ठीक किया जा सकता है, समझी?
हम्म, इस घर का भला करते करते मेरी ज़िंदगी घिस गई कि किसी को कोई कदर ही नहीं है मेरी।
कोई एहसान नहीं की है घर पे। दुनिया की हर औरत घर गृहस्थी के लिए काम करती है। बड़ी आई। हे भगवान, आपने औरतों को ऐसा क्यों बनाया है? इनको कोई चीज़ समझ में क्यों नहीं आती?
तो दोस्तों, ये थी प्रियंका के घर की कहानी। बेचारी प्रियंका जब से इस घर में बहू बनकर आई थी, दिन रात काम करके सभी घर वालों का मन जीत लिया था। लेकिन इतना करने के बाद भी उसकी सास के ज़ुबान पे हमेशा कड़वे बोली होते थे। और तो और, अगर ससुर पति साथ देते तो उन दोनों को बोलते कि इन पे कोई जादू कर दिया है बहू ने। अब आप ही बताइए, क्या करे बेचारी प्रियंका? खैर, जैसे तैसे दिन गुजर रहे थे। प्रियंका के पापा की तबीयत तो खराब ही थी। प्रियंका मिलकर आ जाती है और फिर थोड़े दिन और निकलते हैं। कुछ दिनों बाद।
अरे प्रियंका, क्या हो गया तुम्हें? तुम रो क्यों रही हो सुबह सुबह?
मेरे पापा मेरे पापा
क्या हुआ तुम्हारे पापा को? बात बताओ क्या है?
मेरे पापा की तबीयत बहुत ज़्यादा खराब है। अभी अभी मम्मी का फ़ोन आया था, वो अच्छे से बात भी नहीं कर रहे हैं।
अरे तो तुम जाओ ना अपने पापा के पास, यहाँ क्या कर रही हो फिर? जल्दी, मैं तुम्हें छोड़कर उधर से ऑफ़िस निकल जाऊँगा।
पर मम्मी जी, घर का सारा काम पड़ा हुआ है, अभी सुबह ही हुई है। मम्मी से जाने देगी क्या?
अरे तुम मम्मी की चिंता मत करो, मम्मी को मैं संभाल लूँगा। चलो जल्दी। इस वक्त तुम्हारे पापा को तुम्हारी ज़रूरत है और तुम्हें वहाँ होना चाहिए, यहाँ नहीं।
ठीक है जी, चलिए जल्दी।
अरे बहू, क्या हो गया? तुम रो क्यों रही हो? पापा, मैं प्रियंका को उसके मायके छोड़ने जा रहा हूँ। उसके पापा बहुत ज़्यादा सीरियस है, अच्छे से बात भी नहीं कर रहे हैं। हाँ हाँ बेटा, जल्दी जाओ जल्दी।
कौन कहाँ जा रहा है सुबह सुबह?
मम्मी, प्रियंका के पापा बहुत सीरियस है, इसलिए प्रियंका को उसके मायके छोड़ने जा रहा हूँ।
क्या फिर से? ये मैं तो परेशान हो गई हूँ इसके मायके से।
मम्मी, ये सब वक्त नहीं है ये सब बातें करने का, मैं जाता हूँ जल्दी।
हाँ पर ये घर के सारे काम कौन करेगा?
तू करेगी और कौन करेगा? तेरे हाथ पैर में भी इतनी जान तो है कि एक दिन घर का काम कर ले। तू जा बहू।
अरे किसी ने ठीक ही कहा है, अब मैं किसे कोसूं, किसे दोष दूँ, जब अपना एक खोटा सिक्का हो। इस बहू ने तो मेरे बेटे को मुझसे छीन ही लिया। अरे भगवान जाने क्या जादू कर दिया है, उसके अलावा किसी की सुनता ही नहीं है मेरा बेटा।
अरे बस कर, जब देखो बकवास करती रहती है। तुझे पहले भी समझाया था, अपनी हरकतें सुधार ले, नहीं तो एक दिन पछताएगी। और वही हो रहा है, देख ले, जो बेटा तुझसे बिना पूछे घर के बाहर कदम नहीं रखता था, वो अपनी बीवी को छोड़ने मायके चला गया उसके, समझी? और ये कुछ गलत नहीं कर रहा है, तेरी वजह से ये सब हो रहा है। और तू अभी भी नहीं सुधरी ना, तो फिर तू देख ही ले क्या होगा तेरे साथ। हमेशा बस खड़ूस बन के सास बनना है। अरे कभी तो इंसान बन के सोच। जब तेरे माँ बाप ज़िंदा थे तो क्या तू अपने मायके नहीं जाती थी दुख सुख में? तेरे माँ बाप की तबीयत खराब होती थी तब तू नहीं जाती थी? तुझे अपने माँ बाप की याद नहीं आती थी?
तो फिर बहू को क्यों नहीं जाने देती? तेरे माँ बाप अलग थे और बहू के माँ बाप अलग। अरे माँ बाप बच्चों के लिए वैसे ही प्यार करते हैं जैसे तू करती है, समझी?
आप शायद सही कह रहे हैं जी, मैं ही जरा सास बनकर कुछ ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो गई थी, पर मैं भी क्या करूं, समाज में इतना कुछ हो रहा है ना कि बहुत डर लगता था, इसीलिए हमेशा सोचा कि बच्चे बहू को कंट्रोल करके रखूं, नहीं तो बच्चे बहू तो अनाथ आश्रम तक छोड़ के आ जाते हैं। बस इसी डर के कारण कभी अपने अंदर के इंसान को बाहर ही नहीं आने।
यही तो तेरी सबसे बड़ी गलती है। और तू जो रवैया अपना रही है ना, इसी तरीके से अगर रहा तो जहां भी नहीं छोड़ना होगा वहां भी छोड़ाएंगे अनाथ आश्रम, समझी?
नहीं जी, आज के बाद मैं ऐसा कभी नहीं करूँगी। हमेशा अपने बहू को प्यार से रखूँगी और उसकी बात भी मानूंगी और उसके दुख सुख में हमेशा उसके साथ भी दूंगी। माफ़ कर दीजिए मुझे।
माफी मुझसे नहीं, जब तेरी बहू आ जाए ना उससे मांगना, जिसे तूने सबसे ज्यादा रुलाया है। क्यों दोस्तों, क्या मैंने गलत किया? अगर आपके घर में ऐसा हो रहा है तो आप ज़रूर इसे रोकने की कोशिश कीजिए। आपको हमारी आज की कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।